Hello and welcome back to Abhyuday classes UP. आज के इस वीडियो में हम कुपोषण टॉपिक का lessonplan डिस्कस करेंगे और अपने पिछले वीडियो में उत्सर्जन तंत्र को हमें कैसे इसका lessonplan बनाना है उस पर चर्चा करेंगे। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने भोजन एवं उसके अवयव तथा पौधों में जनन इन सारे टॉपिक को कवर किया हुआ था और कहा था कि नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो हमारा कुपोषण टॉपिक का होगा। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा प्रकरण। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो आपको पसंद आएगी, आपके लिए हेल्पफुल लगेगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, ये हमारा पाठ्य योजना संख्या बाईसवें नंबर का। ऑलरेडी हमने बहुत सारे पाठ्य योजनाओं पर चर्चा कर लिया हुआ है, बायोलॉजिकल साइंस हो या फिजिकल साइंस, हर एक टॉपिक का lessonplan हमने दोनों सब्जेक्ट में कवर किए हुए हैं। तो प्लीज़ अगर आपको उसकी ज़रूरत होती है तो आप एक बार चैनल पर चेक कर सकते हैं, आपको हर एक टॉपिक का lessonplan मिल जाएगा और प्लेलिस्ट भी तैयार है और मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। छात्राध्यापिका हैं तो छात्राध्यापिका का नाम या छात्राध्यापक हैं तो छात्राध्यापक का नाम लिखते हैं। विद्यालय का नाम लिखने के बाद दिनांक, कक्षा, विषय, कलांश, समयावधि, ये सारी चीज़ें लिखने के बाद हम लिखते हैं प्रकरण। आज का हमारा प्रकरण है कुपोषण। सामान्य उद्देश्य लिखते हैं पूर्ववत, उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य में तीन उद्देश्य लिखते हैं हम। कौन कौन से? ज्ञानात्मक, बोधात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य। सबसे पहला लिखते हैं ज्ञानात्मक उद्देश्य। इसमें लिखेंगे छात्र कुपोषण के बारे में जान सकेंगे। ठीक है, इसके बाद लिखते हैं बोधात्मक उद्देश्य। इसमें लिखेंगे छात्र कुपोषण से होने वाली बीमारियों की व्याख्या कर सकेंगे। और फिर क्रियात्मक उद्देश्य में लिखते हैं छात्र कुपोषण से होने वाले रोगों का निदान कर सकेंगे। ये हो गया विशिष्ट उद्देश्य हमारा। अब हम लिखेंगे सहायक सामग्री। जो भी सहायक सामग्री हम यूज़ करते हैं टीचिंग के दौरान वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे लिखा हुआ है प्रकरण से संबंधित चार्ट पेपर। उसके बाद शिक्षण विधियाँ में प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि और प्रदर्शन विधि लिखते हैं। पूर्व ज्ञान में लिखेंगे छात्र कुपोषण के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद आते हैं हम प्रस्तावना के प्रश्न पर। हमारे प्रस्तावना का प्रश्न लिखेंगे। इसमें क्रम संख्या, छात्राध्यापिका कथन, उसके बाद छात्र छात्रा कथन, इनका बॉक्स बनाएंगे जिसमें कुछ प्रश्न करेंगे। जैसे पहला प्रश्न है हमारा, स्वस्थ रहने के लिए क्या आवश्यक है? छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे संतुलित भोजन। फिर दूसरा प्रश्न करेंगे कि संतुलित भोजन में क्या-क्या पाया जाता है, पोषक तत्व पाया जाता है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है पोषक तत्व कौन-कौन से हैं, प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट आदि। ये छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे। और चौथा प्रश्न है इन पोषक तत्वों की कमी से क्या होता है, कुपोषण या शरीर कमज़ोर हो जाता है। ये हो गया हमारा चौथे प्रश्न का उत्तर। उसके बाद हम लिखते हैं मौन प्रश्न या समस्यात्मक प्रश्न, जो है कुपोषण से आप क्या समझते हैं। ये हो जाता है समस्यात्मक प्रश्न हमारा। ओके, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं उद्देश्य कथन पर। उद्देश्य कथन लिखेंगे। बच्चों, आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत कुपोषण के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। उद्देश्य कथन के बाद अब हम लिखते हैं प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका है तो छात्र अध्यापिका, अगर छात्र अध्यापक है तो छात्राध्यापक कथन, छात्र छात्रा कथन और एक बॉक्स बनाते हैं हम श्यामपट्ट कार्य का। इसके बाद पुनः लिखते हैं हम अपना पहला शिक्षण बिंदु। आज का हमारा पहला शिक्षण बिंदु क्या है? कुपोषण। इसमें कुछ विकासात्मक प्रश्न करेंगे, जैसे पहला प्रश्न है, संतुलित भोजन न मिलने पर क्या होता है? छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे कुपोषण। फिर समस्यात्मक प्रश्न करेंगे कि कुपोषण के बारे में बताइए, या आप ये भी लिख सकते हैं कि कुपोषण के बारे में आप क्या जानते हैं। ठीक है, इसके बाद स्पष्टीकरण देंगे। स्पष्टीकरण देते समय यहाँ पे जब छात्र छात्रा कथन में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे अवश्य ही लिख देंगे। स्पष्टीकरण में लिखेंगे, जब व्यक्ति को पौष्टिक भोजन की कमी या भोजन अव्यवस्थित रूप से दिया जाता है तो उसके शरीर में पोषण की कमी हो जाती है, इसे कुपोषण कहते हैं। इससे व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और कई तरह की बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। कुपोषण में केवल पोषक तत्वों की कमी ही नहीं बल्कि इसके लिए उचित स्वास्थ्य जैसे टीकाकरण, स्वस्थ भोजन, स्वच्छ पेयजल और सफाई की भी ज़रूरत होती है। ये हो गया हमारे पहले शिक्षण बिंदु का स्पष्टीकरण। अब हम साथ में बढ़ेंगे श्यामपट्ट कार्य वाले बॉक्स में और उसमें हम जो भी टीचिंग के दौरान श्यामपट्ट पर चीज़ें लिखते हैं, श्यामपट्ट कार्य करते हैं, बच्चों को समझाते हैं, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे लिखते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है पोषक तत्व, प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट वसा, खनिज जल एवं खनिज लवण एवं जल। ठीक है, ये हो गया हमारा श्यामपट्ट कार्य। अब बोधात्मक प्रश्न लिखेंगे। बोधात्मक प्रश्न में कुछ प्रश्न करेंगे, जैसे पहला क्वेश्चन है, कुपोषण किसकी कमी से होता है? पोषक तत्वों की कमी से। फिर दूसरा प्रश्न करेंगे कि पोषक तत्वों के साथ और किसकी आवश्यकता पड़ती है कुपोषण मुक्त होने के लिए? उचित स्वास्थ्य की जैसे टीकाकरण, साफ एवं स्वच्छता, सफाई एवं स्वच्छता की। अब दूसरा हमारा शिक्षण बिंदु लिखेंगे, कुपोषण से होने वाले रोग। हमारा दूसरा शिक्षण बिंदु है कुपोषण से होने वाले रोग। ठीक है, इसके बाद विकासात्मक प्रश्न करेंगे। विकासात्मक प्रश्न में लिखेंगे पहला प्रश्न, कुपोषण के कारण क्या होता है? बीमारियां होती हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, कुछ बीमारियों के नाम बताइए। समस्यात्मक हो जाएगा ये प्रश्न हमारा, यहाँ पे समस्यात्मक या छात्र मौन लिख देंगे और ठीक उसके नीचे स्पष्टीकरण के ठीक सामने छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, साथ में लिखते हुए चलते हैं हम।
स्पष्टीकरण लिखेंगे, इसमें लिखेंगे कुपोषण से होने वाले रोग निम्नलिखित हैं। अब कौन कौन से हैं? पहला है क्वाशियोरकोर कर, सूखा रोग यानी कि रिकेट्स, रक्ताल्पता। ठीक, अब इसके बाद पहला इन तीनों को हम एक एक को समझाएंगे। पहले समझाएंगे क्वाशियोरकर को। इसमें लिखेंगे बच्चों में यह प्रोटीन की कमी से होने वाला मुख्य रोग है। लक्षण इसके लिख देंगे, बच्चों के शरीर की वृद्धि रुक जाती है, उन्हें भूख कम लगता है, शरीर पर सूजन आ जाती है, बाल रूखे व चमक रहित हो जाते हैं, त्वचा रूखी हो जाती है और आंखें कमज़ोर हो जाती हैं। ये हो गया। फिर दूसरा हेडिंग लिखेंगे सूखा रोग। इसमें लिखेंगे शरीर में कैल्शियम व फास्फोरस की कमी से होता है। कैल्शियम व फास्फोरस हड्डियों व दांतों का निर्माण करते हैं। ठीक, वह उनको स्वस्थ बनाए रखने में बनाए रखने का कार्य करते हैं, जिससे बालक के अंग तेजी से बढ़ते हैं। इसके लक्षण लिखेंगे कि बच्चे का विकास कम होगा तथा शरीर अत्यंत दुबला हो जाएगा। इस रोग के उपचार हेतु विटामिन डी की आवश्यकता होती है, जो दूध व दूध से बने पदार्थ और सूर्य से प्राप्त होता है। ये हो गया हमारा दूसरा हेडिंग। इसके बाद लिखेंगे तीसरा, रक्ताल्पता। यदि किसी बालक का भार का परीक्षण किया जाए और उसका भार आवश्यक भार से कम है तो रक्ताल्पता का शिकार है। इस स्थिति में लाल रक्त कणिकाओं के रचना एवं क्रिया में अंतर आ जाता है। अब इसका लक्षण लिखेंगे कि भूख कम लगना, शरीर का आलसी हो जाना, थकान का महसूस होना। इसके उपचार हेतु लौह तत्वों से युक्त भोज्य पदार्थ लेना तथा स्वच्छ वातावरण एवं संतुलित भोजन लेना है। ये हो गया हमारा दूसरा शिक्षण बिंदु भी यहीं पे कंप्लीट। इसके बाद श्यामपट्ट कार्य की ओर बढ़ेंगे। श्यामपट्ट कार्य में आप पुनः इस प्रकार लिख लेंगे। कुपोषण से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, तीनों रोगों के नाम लिख लेंगे। ठीक है, इतना क्लियर है, समझ में आ रहा है कैसे बनाना है lessonplan. एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका, फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने बोधात्मक प्रश्न की ओर। ओके, हो गया। अब हम देखते हैं बोधात्मक प्रश्न हमारा। बोधात्मक प्रश्न में पहला क्वेश्चन है, कुपोषण से होने वाले रोगों के नाम बताइए। कुपोषण से होने वाले रोगों के नाम क्वाशियोरकर, सूखा रोग, रक्ताल्पता, ये तीनों आप पुनः लिख देंगे। उसके बाद दूसरा प्रश्न करेंगे, सूखा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी। ये हो जाएगा, छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे आप। इसके बाद आगे बढ़ेंगे अब हम पुनरावृत्ति के प्रश्न की ओर। पुनरावृत्ति के प्रश्न की ओर आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि जो अगला वीडियो होगा वो हमारा उत्सर्जन तंत्र पर होगा। उसके बाद हम पारिस्थितिकी तंत्र, पर्यावरण, पर्यावरणीय प्रदूषण आदि इन सारे टॉपिक को भी कवर करेंगे।
सो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार से Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और वीडियो आपको पसंद आ रही हो, आपके लिए हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अब हमारा पुनरावृत्ति के प्रश्न। पुनरावृत्ति के प्रश्न में पहला क्वेश्चन है, कुपोषण किसे कहते हैं? दूसरा, कुपोषण से होने वाले रोगों को विस्तार से बताइए। और तीसरा क्वेश्चन है, रक्ताल्पता किसकी कमी से होता है? हम पुनरावृत्ति के प्रश्न में कुल तीन चार क्वेश्चन लिखते हैं। अगर आपको और भी ऐड करना हो तो आप बेशक कर सकते हैं, ठीक, अपने पास से कर सकते हैं कुछ प्रश्न ऐड यहाँ पे। उसके बाद अब हम गृह कार्य लिखते हैं और गृह कार्य लिखने के बाद ही हमारा पाठ्य योजना समाप्त होता है। गृह कार्य में लिखेंगे सभी छात्र घर से कुपोषण के बारे में लिखकर लाएंगे और इसी के साथ यहीं पर होता है हमारा पाठ्य योजना समाप्त। सो गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। जाते वक्त Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर भी प्लीज़ ज़रूर करते जाइएगा। Okay, thank you.